हे नमस्कार दोस्तों, अगर आप यार पंद्रह हजार रुपए के अंदर एक 5G smartphone देख रहे हो तो realme Narzo 60x में भी आपके लिए यहाँ पे अच्छी चॉइस हो सकता है। इसका यार बेस वेरिएंट जो कि यार फोर वन ट्वेंटी एट जीबी वाला है, सिर्फ लॉन्च हुआ है तेरह हजार रुपए का। पिछले कुछ दिनों से इसको मैं यूज कर रहा हूं। चलो आज की वीडियो में बताता हूं फुल टू कि क्या क्या चीज आपको इसके अंदर मिल जाएगी। सबसे पहले क्विकली अनबॉक्सिंग दिखा दे तो यहाँ Narzo 60x लिखा हुआ है। बैग में कुछ स्पेसिफिकेशन मिल जाएगी। जैसे ही खोले सबसे ऊपर रखा हुआ मिल जाएगा आपको एक पर्चा। पर्चे के अंदर यार कुछ आपको गाइड्स वगैरह भी मिल जाती है, अगर आपको एक सिम पिन भी मिल जाती है। और ये क्या है, नार्जो क्लब ज्वाइन करो तो एक और चीज दी गई है। बाकी एक आपको मिल जाता है कवर, अच्छी क्वालिटी का यहाँ पे मिलेगा। नीचे रखा हुआ है फोन, भाई साहब मस्त लग रहा है। बाकी उसके अलावा आपको एक टाइप सी चार्जिंग केबल मिल जाती है और आपको एक यहाँ पे फास्ट चार्जर मिल जाएगा जो कि है 33 वॉट का। अब देखो बिल्ड और डिजाइन की बात करी जाए तो मेरे पास ये ब्लैक वाला वेरिएंट है जो कि बैक में आपको मैट फिनिश के साथ आता है, हल्की सी लाइटिंग लगती है, थोड़ा सा पर्पल वाला फिनिश इसके अंदर मिल जाता है। बाकी कैमरा मॉड्यूल आपको यार बड़ा सा मिलेगा, दिखने में अच्छा लगता है। अब ये थोड़ा सा हैवियर साइड में कहूंगा फोन जरूर से है। फाइव थाउजेंड एमएच बैटरी के हिसाब से आप यहाँ पे देखोगे 190 ग्राम का आपको उसका वेट मिलता है, बहुत ज्यादा हैवी नहीं है। अब देखो वेट बैलेंस अच्छा करा हुआ है, लेकिन फोन थोड़ा सा चौड़ा आपको जरूर से फील होगा एंड थोड़ा सा मोटा भी फील होगा। फ्लैट एजेस के साथ आपको ये आता है तो ये अपने पैरों पे जरूर से खड़ा हो जाएगा। लेकिन हाँ, बैक से दिखने में यार ये कलर अच्छा लग रहा है, मैट फिनिश के साथ है, तो फिंगरप्रिंट स्मचेस या स्क्रैचेस आपको इसके अंदर बिल्कुल भी विजिबल नहीं होंगे। कवर की भी क्वालिटी अच्छी मिल जाती है तो वो भी एक अच्छा रहता है। वैसे हाँ, होल्ड करने में लॉन्ग टर्म के लिए इस तरीके से काफी अच्छा मुझे लगा है, कोई दिक्कत आपको बिल्ड एंड डिजाइन वाइज बिल्कुल भी नहीं आएगी। थ्री पॉइंट फाइव एमएम जैक मिल जाता है, क्वालिटी अच्छी आपको मिल जाएगी, लेकिन स्पीकर इसके अंदर आपको सिंगल वाला ही मिलता है, लाउड हो जाता है, ठीक है, डिसेंट सी आपको यहाँ पे क्वालिटी भी निकल के आ जाती है। एनएफसी वगैरह का आपको इसके अंदर बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं मिलेगा। लेकिन ये एक 5G smartphone है, नाइन फाइव जी के बैंड मिलते हैं, 5G connectivity भी मुझे इसके अंदर अच्छी तरीके से मिल रही थी। इसी के अलावा इसके अंदर डेडिकेटेड सिम स्लॉट आपको मिल जाता है, तो अच्छी चीज है। दो सिम के साथ आप एक माइक्रो एसडी कार्ड भी लगा सकते हो। लेकिन हाँ, एक सौ अट्ठाईस जीबी बेस वेरिएंट है तो वो तो मुझे बहुत ज्यादा सही लगा है। बाकी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है, क्विकली अच्छे से वर्क करता हुआ मिलेगा। लेकिन हाँ, सबसे अच्छी चीज मुझे इसकी लगी है यार डिस्प्ले। बड़ी सी इसके अंदर सिक्स पॉइंट सेवन टू इंच की यार वन ट्वेंटी हर्ट्ज वाली full HD plus IPS LCD display मिल जाती है। बेजल्स वगैरह देखोगे यार एकदम पतले मिलेंगे, पंच होल वाली है आपको ये डिस्प्ले मिल जाती है। कलर्स वगैरह की बात करूंगा तो वही यार टिपिकल रियलमी की थोड़ी सी वो जो सैचुरेटेड वाली ट्यून है ना वो इसके अंदर मिलती है, थोड़े से वाइब्रेंट कलर निकल के आते हैं, ब्लैक्स वगैरह आपको अच्छे मिलेंगे। कंटेंट आप जरूर से इजीली इसके अंदर एंजॉय कर पाओगे, लेकिन इसके अंदर फोर के या एचडीआर का सपोर्ट आपको बिल्कुल भी नहीं मिलता है। आप नॉर्मल या टू के तक वीडियोस वगैरह देख सकते हो, क्वालिटी ठीक आ जाती है, दिखने में अच्छा लगता है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यार आपको प्राइम वीडियो हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, वाइड वन एल वन के सपोर्ट के साथ आते हैं, तो फुल एचडी वाले कंटेंट भी आप इसके अंदर एंजॉय कर सकते हो। डिस्प्ले बड़ी होने के साथ ना अच्छी कलर्स वगैरह को भी निकालती है, तो दिखने में अच्छा लगता है। लेकिन कौन सी प्रोटेक्शन है उसके बारे में नहीं पता है। प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर जरूर से आ जाता है, तो दिक्कत तो बिल्कुल भी नहीं है। आउटडोर ब्राइटनेस में सिक्स एटी निट्स तक की इसकी पीक ब्राइटनेस भी चली जाती है, विजिबिलिटी में भी कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट सनलाइट के अंदर भी ये डिस्प्ले इजीली विजिबल आपके लिए हो जाती है। वैसे अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख ली, थोड़ी सी भी पसंद आई है तो लाइक और शेयर वाला बटन जरूर से दबा देना। इसी तरीके कंटेंट को अगर आप एंजॉय करते हो वॉच करना तो सब्सक्राइब वाला बटन भी यार बिना दबाए बिल्कुल भी मत जाना। बाकी देखो फाइव थाउजेंड एमएच इसके अंदर आपको बैटरी भी मिल जाएगी। बैटरी बैकअप तगड़ा वाला मुझे इसके अंदर लगा है, मतलब सही से यार यहाँ पे रियलमी ने ट्यूनिंग काफी सही करी है। एक दिन प्लस वाला आप इजीली इसके अंदर बैटरी बैकअप निकाल पाओगे।
कोई आइडल ड्रेन भी इसके अंदर मुझे नहीं मिला। चार्जिंग 33 वॉट की मिलती है, एक घंटा 15 मिनट के अराउंड लगता है इसको फुल चार्ज होने में। लेकिन जो एक जगह यार मुझे अच्छा नहीं लग रहा है फिलहाल, आजकल हर स्मार्टफोन रियलमी की तरफ से देखो तो इसी के साथ आ जा रहा है। अब इसके अंदर Dimensity की 6100 प्लस वाला चिपसेट आपको मिल जाता है, जो कि रीब्रांडेड वर्जन है Dimensity 6020 का, जो कि रीब्रांडेड वर्जन है Dimensity 700 का। तेरह हजार रुपए की प्राइसिंग में ठीक है, चलो वो चिपसेट तो एटलीस्ट ठीक रहता है, लेकिन अगर आप पंद्रह हजार प्लस में जाते हो ये चिपसेट के साथ, वो इधर इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं निकालता है। अब देखो स्कोर्स वगैरह ऑन पेपर देखो, एंटूटू गीकबेंच या सीपीयू थ्रॉटलिंग में भी देख लो, रीड एंड राइट स्पीड भी देख लो, यूएफएस वाली स्टोरेज 2.2 मिल जाती है, अच्छे स्कोर्स आते हैं। अब अच्छा इसका ऑप्टिमाइजेशन भी आपको मिलेगा। देखो नॉर्मल टास्क आप करोगे, ऐप ओपनिंग, आप क्लोजिंग एनिमेशन वगैरह भी देखो स्मूथ आपको इसके अंदर मिल जाता है, अच्छा से चलता हुआ आपको मिलेगा। जितना भी यहाँ पे एनिमेशन उन्होंने दिया गया है, ऐप ओपनिंग अच्छी है, इवन जो मेमोरी मैनेजमेंट है वो भी आपको इसके अंदर अच्छा मिल जाता है, क्विकली ऐप को लॉन्च भी कर देता है। एक चीज अच्छी लगी, 120 हर्ट्ज भी इसके अंदर अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड आपको मिलता है एंड कहीं भी ये अटकता नहीं है फोन। नॉर्मल यूजेस हल्के फुल्के वाले काम में बिल्कुल अच्छी तरीके से फोन चलता हुआ आपको मिल जाएगा, लेकिन इसके अंदर आप हैवी टास्क बिल्कुल नहीं कर सकते। अगर आप एडिटिंग वगैरह करना चाहोगे तो नॉर्मल आप टेन एटी पी वाली एडिटिंग करोगे उसमें भी बहुत टाइम लगेगा। इवन अगर आप इसके अंदर गेमिंग भी करना चाहोगे, अब अनलॉक तो आपको यहाँ पे मिल जाता है कि हाई सेटिंग आप यहाँ पे खेल सकते हो, लेकिन कुछ खास उसके अंदर चलता हुआ नहीं मिलता है। काफी ज्यादा फ्रेम ड्रॉप आपको वहां पे विजिबल होंगे, गेमिंग में स्मूथनेस आपको नहीं मिलेगी, तो गेमिंग वाला डिवाइस तो बिल्कुल भी नहीं है। नॉर्मल यूजेस वाला बस आपको डिवाइस मिलेगा, चाहे उसको भी परफॉर्मेंस कुछ खास ऐसी नहीं मिलती है। बस ये है नॉर्मल यूजेस, हल्के फुल्के वाले काम आप इसके अंदर आराम से कर पाओगे, हीटिंग वाला इशू आपको नहीं देगा, लेकिन हैवी यूजर्स या गेमिंग वगैरह के लिए आपको चिपसेट बिल्कुल भी नहीं बनी है। अब सॉफ्टवेयर की भी बात आती है, देखो टू प्लस थ्री ईयर्स का यहाँ पे इन्होंने प्रॉमिस किया है अपडेट्स का, ब्लोटवेयर भर के आपको इसके अंदर मिलेंगे, उधर कोई भी कटौती नहीं मिलती है। मोस्ट ऑफ दी को आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। एड्स अभी तक मुझे इसके अंदर विजिबल नहीं हुए, एक अपडेट भी इसके अंदर आ गई थी तो कोई भी एड्स वगैरह वाली समस्या तो मुझे इसके अंदर नहीं आई, लेकिन ब्लोटवेयर माय गॉड बहुत सारे आपको मिलते हैं। एंड्रॉइड 13 के साथ है। आप देखो फीचर्स वगैरह तो पूरी तरीके से भर के मिलेंगे, चाहे आपको डुअल ऐप वगैरह बनाना हो, ऐप को लॉक वगैरह करना हो, फ्लोटिंग विंडो चाहिए, सारी चीजें आपको इसके अंदर मिल जाती है। लुक वाइज भी अच्छी मिलती है, नोटिफिकेशन पैनल आप देख लो, चाहे ऐसे नॉर्मली टिपिकली आप देखना चाहो तो वो भी आपको अच्छी मिल जाएगी। लेकिन हाँ, कॉल रिकॉर्डिंग भी अगर आप इसके अंदर करना चाहोगे तो इनका ओ डायलर डाउनलोड करके चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। कोई समस्या देखो सॉफ्टवेयर वाइज नहीं है, कोई ऐसा बहुत मेजर कोई बग्स वगैरह भी मुझे नहीं मिला है। बस यही है यार, ब्लोटवेयर बहुत ज्यादा इसके अंदर भर के आपको मिलते हैं, पूरे एक पेज के वही मिल जाएंगे, तो उनको थोड़ा सा कम करना चाहिए तो अच्छी बात है। बाकी इन दी एंड जो बात आती है कैमरास की, आप देखो एक ही सेंसर मिलता है 50 मेगापिक्सल का, OIS इसके अंदर नहीं आता है, 2 मेगापिक्सल का एक पोर्ट्रेट लेंस मिल जाएगा, बाकी सेल्फी कैमरा एक 8 मेगापिक्सल का आपको मिलता है। बैक कैमरे से आप 1080p 30 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, स्टेबल सी नॉर्मल सी वीडियोस वगैरह निकल के आती है, कुछ खास नहीं है। सिमिलर फ्रंट कैमरा में भी 1080p 30 FPS से ऊपर आप नहीं जा सकते हो, ये लिमिटेशन चिप की यहाँ पे आपको रहती है, तो वो चीज आपको यहाँ पे थोड़ी सी मिलेगी। लेकिन मेन सेंसर जब मैंने फोटोज वगैरह खींची यार, तो मैं कहूंगा यार लो लाइट के अंदर भी यार फोटोज अच्छी निकल के आ रही थी। मैंने यार लो लाइट आउटडोर लाइटिंग के अंदर भी देखा है, तो टिपिकल रियलमी की थोड़ी सी सैचुरेटेड वाली ट्यून आपको मिलेगी, डिटेल्स वगैरह नॉर्मल सी निकल के आती है, लेकिन दिखने में अच्छा लगता है, कलर्स वगैरह को ट्यून अच्छे से करता है, थोड़ा सा सैचुरेटेड साइड आपको फोटोज वगैरह निकलती है, लेकिन डिटेल्स वगैरह के साथ ओवरऑल प्राइस में जो तेरह हजार रुपए के हिसाब से जज करूंगा फोटोज आपको अच्छी मिलेगी। आपकी स्किन को थोड़ा सा ब्यूटीफाई करता है, थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह भी कर लेता है बैकग्राउंड में हार्श लाइटिंग को, तो उधर अच्छी लगती है। लेकिन हाँ, एट मेगापिक्सल का यार सेल्फी कैमरा है, वो लो लाइट के अंदर इतनी कुछ खास डिटेल नहीं निकाल पाता है। कलर्स वगैरह तो देखो मैनेज कर लेता है, लेकिन डिटेल्स वगैरह में थोड़ी सी कमी उसमें रह जाती है। पोर्ट्रेट मोड का एडजस्टमेंट भी नॉर्मल सा आपको मिल जाएगा। आउटडोर या अच्छी लाइटिंग कंडीशन में खींचोगे तो वहां कोई समस्या नहीं है। लो लाइट में यार वो सेल्फी कैमरा इतनी अच्छी तरीके से वर्क करता हुआ नहीं मिलता है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं, देखो तेरह हजार रुपए की प्राइसिंग में अगर आपको ये मिल जाए चार और एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला, आई थिंक एक अच्छा स्मार्टफोन रहता है, क्योंकि डिस्प्ले वगैरह भी देखोगे, चाहे आपको परफॉर्मेंस भी देखोगे, तेरह हजार रुपए की प्राइसिंग में कोई समस्या आपको नहीं देगा। लेकिन उससे ऊपर पंद्रह सोलह तक अगर ये जाता है, वहां पे इतना खास आपको ये स्मार्टफोन नहीं मिलता है। तो अगर आप ट्राई करो सत्रह तेरह हजार रुपए के अराउंड मिलता है, मेरे तरफ से तो एक अच्छा फाइव जी स्मार्टफोन आपको मिल जाएगा, जो कि बिना किसी समस्या के रहता है। हाँ, ब्लोटवेयर है थोड़ा रियलमी कम करें ना तो और ज्यादा बेहतरीन हो जाएगा। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर से कर देना। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो राइट वाला बटन दबा देना। कोई समस्या है तो कमेंट सेक्शन में भी आप, आप जाके पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ वीडियो में। Till then take care, bye bye.